लोगसभा चुनाओं की तारीकों का भले ही अभी ऐलान ना हुआ हो लेकिन सभी पार्टियों ने पूरी तरह से कमर अभी से कसली है राजनीती के मैदान में अपने विरोधियों को पठकनी देने के लिए सियासी चाले चली जा रही है रणनीती बनाई जा रही है इस कड़ी में आम आद्मी पार्टी भी पीछे नहीं है जिसने लोगसभा चुनाओं से पहले अपने दो नेताओं को बड़ी जिम्वेदारी देते हुए संगठन में पड़ा फेर बदल करे दिया है जी हां बता दें कि संगठन को मचपूत करने के लिए आम आद्मी पार्टी ने दिल्ली उनिवर्सिटी टीचर्स एसोसेशन यानि कि डूटा के पूर्व अध्यक्ष रहे प्रोफेसर अधित्य नराण मिश्रा को आम आद्मी पार्टी का नेशनल जॉइंट सेक्रेटरी प प्रभादी है लेकिन ये प्रोफेसर अधित्य नराण मिश्रा कौन है जिनने पार्टी ने नेशनल जॉइंट सेक्रेटरी बनाया है चलिए इनके बारे में आपको हम बताते हैं बता दें कि प्रोफेसर अधित्य नराण मिश्रा शीक्षा जगत में जाना माना नाम है 1993 से लगाता शिक्षक खितों के लिए संघर्ष कर रहे हैं डूटा के इतिहास में सबसे युवा प्रेजिडेंट रह चुके हैं जो तीन बार डूटा के और दो बार F.E.D. C.U.T.A. के अध्यक्ष भी रह चुके हैं 2003 में मोडल अक्ट के रूप में शिक्षा के निजिकरण का जो प्रारूप बिल्लामबानी रिपोर्ट के नाम से तरकालीन इंडिये सत्कार द्वारा थोपा गया था उसके किलाव देश व्यापी आंदूलन ख़़ा कर उसे बापस कराने का श्रे प्रोफेसर अधित्य नराण मिश्रा के नाम दल्च है छटा पे कमीशन जो आज तक का सबसे अच्छा पे कमीशन है वो प्रोफेसर अधित्य नराण मिश्रा ही लेकर आये थे उच्छ शिक्षा में OBC रिजर्वेशन दिलाने और उसकी एवज में 4500 अतरिक नए पदों के सरजन कराने का श्रे भी इनी को जाता है यानि अदित्य नरायन मिश्रा देश में शिक्षा जगत के चाने माने नाम है इने बड़ी जिम्मेदादी देने से ये माना जा रहा है कि श्टुडेंट के बीच आम आदमी पार्टी की लोग प्रिता बढ़ेगी जिससे पार्टी को लोग सभा चुनाओं में फाइदा होगा खे देखना ये होगा क्या वाकई अधित्य नरायन मिश्रा को इतनी बड़ी जिम्मेदादी देने के बार्टी के संगठन का विस्तार खास तौद पर शिक्षा जगत में हो पाता है या नहीं चुनाओं में इसका फाइदा आम आदमी पार्टी को मिल पाता है या फिर नहीं प्यरो रिपोर्ट देलीदर झाल